Hello friends, welcome back to my channel the data Singh. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम constructor के अंदर अपने आर्ग्यूमेंट्स पास कर सकते हैं in continuation to our previous video. तो इससे पहले मैं ये बोलूँगा, अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है जिसके अंदर हमने डिस्कस किया था how how to create classes and what is the difference between methods and function, तो प्लीज़ वो पिछली वीडियो ज़रूर देखें, आपके पास आई में लिंक आ रहा होगा। एंड अगर आप पाइथन सीख रहे हैं तो प्लीज़ इस प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें। इस प्लेलिस्ट में हो सकता है आपके मतलब की कुछ चीज़ें जो हैं आपको मिले और आपको कुछ प्रोजेक्ट आइडियाज़ भी मिल सकते हैं, जैसे Instagram बॉट आप बना सकते हो फुल फ्लेज। इसमें एक बेसिक Instagram बॉट कैसे बनाते हैं वो मैंने डिस्कस करा हुआ है। एंड मैं हर वीडियो के अंदर कुछ कुछ इंटरव्यू क्वेश्चंस भी डिस्कस करता हूँ जो मेरे से पूछे जा मैं मतलब मेरे से पूछे पूछे गए हुए हैं कभी ना कभी। तो let's quickly jump to the Jupyter notebook and let's continue from where we have left. तो लास्ट वीडियो में हमने क्या किया था, हमने एक बेसिक क्लास बनाई थी जिसमें एक constructor था जिसके अंदर हम यहाँ पे कुछ नेम और एज सेट कर रहे थे, और एक उसके अंदर मेथड था टॉक नाम से जिसके अंदर हम पर्सन से पर्सन का नाम और इज टॉकिंग प्रिंट करवा रहे थे। अब हो क्या रहा था कि हम बनाते थे पहले एक ऐसे ऑब्जेक्ट और उस ऑब्जेक्ट में फिर हम सेट करते थे नेम और एज इस तरीके से। बट अगर हमें पहले से ही पता है कि नेम और एज क्या होने वाला है तो क्यों ना हम इसको एडवांस में ही सेट कर दें, हमारे constructor के का यूज़ करके ही इसको सेट कर दें। तो आ, क्या होता है कि उस उसमें हमारे पास ये जो दो अलग से लाइंस हमें लिखनी पड़ रही हैं वो लाइंस लिखने का कोड हमारा बच जाता है। और लेट्स से कि आप अगर 100 ऑब्जेक्ट बना रहे हो और दो लाइन आपकी पर ऑब्जेक्ट बच रही हैं तो आपकी 200 लाइंस जो हैं वो बच रही हैं यहाँ पे। तो हम जल्दी से देखते हैं क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं अपने कोड के अंदर जिससे कि ये आर्ग्यूमेंट्स लेने शुरू कर दे और हमारे जो क्लास है वो मतलब ऑब्जेक्ट बनाते वक्त ही हम इसको वैल्यूज जो है वो सेट कर पाएँ। तो सबसे पहले तो अभी जो constructor इसका है, अगर आप किसी और लैंग्वेज से आए हो तो इस constructor को हम आ, क्या कहते हैं, default constructor भी कहते हैं। जैसे सी प्लस प्लस में था तो सी प्लस प्लस में ऐसा constructor जो कोई आर्ग्यूमेंट्स नहीं लेता है उसको हम कहते हैं default constructor. तो यहाँ पे कोई आर्ग्यूमेंट नहीं ले रहा है तो इसीलिए इसे कहते हैं default constructor. और जब कोई constructor जो है कुछ आर्ग्यूमेंट्स लेता है तो उसको हम बोलते हैं parameterised constructor, ठीक है, क्योंकि वो कुछ पैरामीटर्स ले रहा है, कुछ आर्ग्यूमेंट्स ले रहा है। तो अगर हमें इसे कन्वर्ट करना है parameterised constructor के अंदर तो सिंपली हमें यहाँ पे दो वेरिएबल्स लेने होंगे, जैसे हम अपने एक सिंपल फंक्शन में लेते हैं। और वो वेरिएबल्स के अंदर क्या होगा कि हम उन वेरिएबल्स को यहाँ पे सेट कर देंगे नेम और एज से। अब एक चीज़ बहुत ध्यान रखनी है यहाँ पे कि यहाँ पे देखो मैंने लिखा सेल्फ डॉट नेम और यहाँ पे है खाली नेम। तो जब मैं लिख रहा हूँ खाली नेम तो ये इस एट्रीब्यूट को रेफर कर रहा है जो फंक्शन से आया है। जब मैं लिख रहा हूँ सेल्फ डॉट नेम तो ये ऑब्जेक्ट के अंदर जो नेम एट्रीब्यूट है उसको रेफर कर रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है।
आप यहाँ पे अलग भी आर्ग्यूमेंट्स ले सकते हो। अगर मैं नेम की जगह एन और ए भी ले सकता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं एन और ए यूज़ करूँगा। बट अगर मेरे को किसी भी ऑब्जेक्ट का वेरिएबल यूज़ करना है फंक्शन के अंदर, क्लास के मेथड के अंदर, तो मैं सेल्फ डॉट करके ही उसे यूज़ करूँगा। तो इस केस में क्या होगा कि अब अगर मैं इस क्लास को बना लेता हूँ एंड अब इसे रन करता हूँ तो अब ये एरर देगा क्योंकि मैंने यहाँ पे कुछ आर्ग्यूमेंट्स नहीं दिए। तो अगर आपको अपनी क्लास को इतना रॉबस्ट बनाना है कि उसके पास आर्ग्यूमेंट्स आए या ना आए तो वो अपने आप बिहेव करे, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स का। तो यहाँ पे मैं इनको बाय डिफ़ॉल्ट सेट करता हूँ नन, कि अगर यूज़र वैल्यू नहीं देता है तो यहाँ पे नन आए। अगर आपको नहीं पता कि डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स क्या होते हैं तो आप प्लीज़ प्लेलिस्ट के अंदर जाके एक फंक्शन वाली वीडियो है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, वो ज़रूर देखें, आपको पता लगेगा कि डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स क्या होते हैं फंक्शन के अंदर, क्योंकि ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो इंटरव्यू देते हुए, काम करते हुए बहुत हेल्पफुल होती हैं। तो अगर आप मैंने इसे डिफ़ॉल्ट आर्ग्यूमेंट्स दे दिए हैं, अब इसे बनाता हूँ तो ये बनेगा। और अगर मैं इसके अंदर एक सेल और ऐड करके प्रिंट करना चाहता हूँ इसका नाम the data Singh dot name, तो मेरे पास नन आएगा। और इसी के साथ अगर मैं यहाँ पे वैल्यू डाल देता हूँ Japneet एंड एज भी डाल देता हूँ 28, तो यहाँ पे ये नाम ले लेगा। तो ये फ़र्क होता है। अब यहाँ पे क्या है कि अगर मैं एज नहीं भी देता तो खाली नेम देता हूँ तो तब भी ये चलेगा, और अगर मैं इसकी एज प्रिंट करता हूँ तो एज आएगी नन। ठीक है, तो ये तरीका होता है अलग-अलग तरीके से ऑब्जेक्ट बनाने का। I hope ये वीडियो आपको हेल्प ज़रूर करेगी। एंड अगर वीडियो यहाँ तक देखिए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। And, uh, thanks for watching this video once again. Bye.